हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं GK Nice YouTube channel. तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप सभी जानते हैं, आज बुधवार था और लोक सेवा आयोग अध्यक्ष से मिलने का समय था। तो तो गाइस, जिसका डर था वही हुआ। तो फ्रेंड्स, पूरी अपडेट इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। एलटी ग्रेड के हिंदी और सामाजिक विज्ञान रिजल्ट को लेकर आज जो भी मुलाकात हुई है आयोग अध्यक्ष से या मुलाकात नहीं हुई है, तो पूरा अपडेट इस वीडियो में आपको मिल जाएगा। तो वीडियो का एंड तक ज़रूर देखें और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि इसी तरह का अपडेट आपको मिलते रहे। तो आयोग में क्या हुआ आज, तो पूरी जानकारी इसमें आपको मिल जाएगी। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो फ्रेंड्स, ये वो प्रेस विज्ञप्ति है जो आपको कल न्यूज़ में देखने को मिल जाएगी। तो आज दिनांक 18 मार्च को एलटी समर्थक मोर्चा के बैनर तले सैकड़ों प्रतियोगी छात्रों ने हिंदी और सामाजिक विज्ञान के रिजल्ट पर वार्ता के लिए लोक सेवा आयोग पर पहुँचे तथा वार्ता से संबंधित अपना पत्र आयोग कार्यालय में जमा किया। शाम चार बजे के बाद आयोग कार्यालय द्वारा छात्रों को यह सूचित किया गया कि कोरोना वायरस की वजह से आज छात्रों से नहीं मिला जा सकता। मोर्चा संयोजक विक्की खान ने कहा कि हम प्रतियोगी छात्र आज से प्रत्येक दिन चेयरमैन से मिलने के लिए प्रत्येक दिन लोक सेवा आयोग पहुंचेंगे। तो गाइस, जिसका डर था वही हुआ। आखिरकार कोरोना वायरस ने पूरे विश्व में अपना डेरा जमा लिया है और सभी इससे परेशान हैं। तो लोक सेवा आयोग में कोरोना वायरस के चलते हुए लोक सेवा आयोग अध्यक्ष आज प्रतियोगी मोर्चे के जितने भी कैंडिडेट मिलने गए थे उनसे मुलाकात नहीं हो पाई है। तो बीच में कोरोना वायरस आपका आ गया है, तो इसका कुछ तो करना पड़ेगा। तो प्रत्येक दिन अब विक्की खान का कहना है कि प्रत्येक दिन छात्र चेयरमैन से मिलने के लिए डेली लोक सेवा आयोग पहुंचेंगे। यह सिलसिला तब तक होता रहेगा जब तक चेयरमैन से भेंट नहीं हो जाती है। मोर्चा प्रतिनिधि अनिल उपाध्याय ने आरोप लगाया कि चेयरमैन कोरोना वायरस का बहाना बनाकर हिंदी और सामाजिक विज्ञान के रिजल्ट को और विलंब कर रहा है। ये बिल्कुल सही है। कोरोना वायरस बीओ एग्ज़ाम को तो आगे की डेट नहीं दे रहा है, लेकिन एल टी ग्रेड और हिंदी और सामाजिक विज्ञान के रिजल्ट के बीच में रोड़ा ज़रूर बना हुआ है। तो प्रतियोगी छात्रों से निरंतर वादा खिलाफी कर रहे हैं आयोग अध्यक्ष। कल भी प्रतियोगी छात्र लोक सेवा आयोग पर चेयरमैन से मिलने जाएंगे। निवेदक अनिल उपाध्याय, एलटी समर्थक मोर्चा। तो गाइस, बीओ एग्ज़ाम के लिए तो आ, कोरोना वायरस कुछ नहीं करेगा, लेकिन एलटी ग्रेड के जो हिंदी और सामाजिक विज्ञान का रिजल्ट है उनके बीच में ज़रूर आ गया है। तो ये एक नया बहाना मिल गया है अब आयोग अध्यक्ष को। तो अभी रिजल्ट के बारे में कोई भी अपडेट नहीं है, तो आज आयोग अध्यक्ष से नहीं मुलाकात हो पाई है। तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहले आपको अपडेट मिल रहा है GK Nice यूट्यूब चैनल की तरफ से। Thanks for watching. और आपसे एक निवेदन है, कोरोना वायरस से बचें, मास्क का प्रयोग करें, ठीक है।